नमस्कार, आप देख रहे हैं News Aapka। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी दर्शकों से आज मैं बातचीत करना चाहता हूं। लगातार मेरे कमेंट बॉक्स में लोगों के कमेंट आते हैं कि आपका नंबर दीजिए, बातचीत करना है। तो आज मैं आपको मेरा पर्सनल नंबर double eight two five nine four zero two one five share कर रहा हूँ। इस नंबर के माध्यम से आप मुझे कभी भी ट्वेंटी फोर आवर व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं सभी लोगों का रिप्लाई ज़रूर करूंगा, चाहे वो किसी भी प्रकार की खबर हो, मैं उसे प्रमुखता के साथ सभी लोगों को दिखाऊंगा। आपको बता दूं कि मेरे पास सबसे ज़्यादा मामले मानव तस्करी के आ रहे हैं और मुझे काफ़ी दुख होता है कि jharkhand के भोले भाले आदिवासी, यहाँ की माताएं बहनें, नाबालिग लड़कियां मानव तस्करी के शिकार होकर दिल्ली के महानगरों में आज भी फंसी हुई हैं। उनका घर से कोई भी किसी भी प्रकार का संपर्क नहीं हो पा रहा है। लगातार उसके परिजन मेरे तक खबरें पहुंचा रहे हैं कि आप मेरी मदद कर दें। बीस मामले मेरे पास अभी भी पेंडिंग पड़े हुए हैं और मैं जल्द दिल्ली जाकर कोशिश करूंगा कि कुछ ऐसे लोगों को फिर से रेस्क्यू करके jharkhand लाया जाए, लेकिन एक अकेला व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता है। आज तक इस वीडियो के माध्यम से, मेरे इस चैनल के माध्यम से जितने भी लोगों की जो कुछ भी मदद हुई है वो आप सभी दर्शकों की वजह से ही ये संभव हो पाया है। इसलिए सभी दर्शकों को मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। और मेरे चैनल के माध्यम से मैं कुछ खास मुद्दों पर काम करता हूं, चाहे वो नक्सलवाद हो, चाहे वो ग्रामीण इलाकों की समस्याएं हों, चाहे वो मानव तस्करी वाले मामले। इस तरीके के मामलों को मैं बड़ी ही प्रमुखता के साथ आप सभी के सामने रखता हूं। कई बार ऐसा होता है कि मेरे लिए कुछ समस्याओं का निदान करना आसान नहीं होता है, इसलिए कई बार कई लोगों की समस्याओं को सुनकर भी मैं उसे, उनको जो है मदद करने में मैं समर्थ नहीं रहता हूं। उसके लिए आप सभी से मैं माफ़ी भी मांगता हूं कि कई बार कोई दिल्ली से, कोई jharkhand के अलग-अलग हिस्सों से कॉल करता है और मदद मांगता है, लेकिन कई बार मैं उन्हें मदद नहीं दे पाता हूं। लेकिन हम कोशिश करेंगे जल्द कि मानव तस्करी की जो भी लड़की शिकार हुई है और दिल्ली में फंसी हुई है, और जितने भी लोगों ने इस विषय को लेकर मेरे पास खबर पहुंचाई है, सारे डिटेल्स दी है, उस पर मैं काम कर रहा हूं। मैं अपने स्तर से जो है खोजबीन करनी शुरू कर दी है, क्योंकि जब तक हमें वो सूचनाएं पूरी तरीके से, पुख्ता तरीके से नहीं मिल जाती है, तब तक हम किसी को jharkhand लेकर आना हमारे लिए भी संभव नहीं है।
वहाँ पर बहुत सारी एजेंसियाँ काम करती है, जो jharkhand की आदिवासी युवती जो कि कम उम्र की होती है, जो कि कम पढ़ी लिखी होती है, और वो दिल्ली में जाकर किसी के घर में काम करती है, झाड़ू लगाती है, पोछा लगाती है, बर्तन धोती है, उसके एवज में उसके जो पैसे मिलने चाहिए वो भी नहीं मिल पाता है। और कई बार परिवार वालों से संपर्क टूट जाता है, कई बार एक जगह पर काम करने के बाद दूसरे जगह काम पर चली जाती है और सालों साल एक कमरे में बंधक की तरह कैद रहती है। दिल्ली जैसा इलाका दूर से देखने से और दिल्ली का नाम सुनने से तो ऐसा लगता है कि वहाँ के लोगों में भर भर कर मानवता होगी, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, जो मेरा पर्सनल अनुभव है मैं आज आपको आज शेयर करने वाला हूँ। जब हम दिल्ली गए थे, वहाँ के लोगों का व्यवहार देखे, बड़ा दुख होता है कि jharkhand के आदिवासी भोले भाले यहाँ की माताएं बहनें वहाँ पर काम करने जाती हैं, उसके एवज में उनको उतने पैसे भी नहीं मिलते हैं। और जिन इलाकों से हमने जिन लोगों को रेस्क्यू करके निकाला, आसपास की सभी बिल्डिंग में कोई उड़ीसा की है और jharkhand के सबसे ज़्यादा लड़कियां हर घर में देखने को मिली। वहाँ के पड़ोसियों ने हमें बताया कि यहाँ पर भी jharkhand की ही लड़की काम करती है और आज भी कई लोग इसी तरीके से लापता हैं। आज तक इस चैनल के माध्यम से जितने भी लोगों की मदद हुई है वो आप सभी दर्शकों की बदौलत ही ये संभव हो पाया। इसलिए फिर से आप सभी को धन्यवाद। और ये मेरा नंबर है, आप अपनी समस्याओं को, आप अपनी खबरों को इस चैनल के माध्यम से दे सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। हम और आप मिलकर एक ऐसे लोगों की मदद करेंगे, एक ऐसे परिवार में, उनके जीवन में थोड़ी भी बेहोत अगर हंसी और खुशी ला पाएँ तो ये हमारे लिए बड़ा ही सौभाग्य की बात होगी। और इसी सोच के साथ हम लगातार इस चैनल के माध्यम से आगे बढ़ते जा रहे हैं। अभी के लिए बस इतना ही। कल सुबह आपको मैं एक धमाकेदार खबर देने वाला हूं, एक बड़ा घोटाला को लेकर। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे news Aapka. धन्यवाद।